अस्टाम नीकूम गूड मॉर्निंग प्याटू वेलकम तो लेसे नमर एथ तोधे वी अर गोइन तो लर्न आ नियू लेटर बट नियू लेटर स्टार्ट कर ले से पहले हम क्या करेंगे एक दफा करवला लेसे दिवाइस करेंगे जी स्टुडेंट्स बताएं हमने कल क्या पढ़ा था क्या नेम है इस लेटर का ए वेरी गूड ए ए ए मामा ए बेबी ए और इसके साउंड क्या पढ़ी थी हमने ए ए ए ए ए एपल ए एंट है एपल है एंट ओके जी लेट्स мнеट दा न्यू लेटर एन हां जी आज हम न्यू लेटर स्टार्ट करेंगे जिसका नेम है एन क्या है इसका नेम एन एन इस इस मामा एँन दिस इस बेबी एन एन अब हम इसकी साउंड पढ़ते हैं एन साउंड न वेरी गूड न क्या नहीं मैं इस लेटर का? एन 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 और इसकी साउंड क्या है? न चलिए अब हम इसकी दोस्तों से मिलते हैं जी स्टो डाइट्स पताएं ये क्या है? नीब क्या है ये नीब? नीब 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 न नीब न नीब नीब चलिए इसके दोस्तों से मिलते हैं ये क्या है? वाव नेस्ट क्या है ये? नेस्ट नेस्ट, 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 नेस्ट एन एन और इसकी साउंड क्या पढ़ी है हमने न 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 स्ट चल ले यह देखें use different colors to trace the letter अब आपको पता तो चल क्या होगा क्या करना है हमने हम इसको trace करेंगे स्टार्टिंग पॉइंट पर फिंगर रखें, एरो को फॉलो करें, और लिखिए, यह क्या लिखा है हमने, मामा एन, वेरी गूड, अब इसी तरह हम बेबी एन लिखेंगे, स्टार्टिंग पॉइंट पर फिंगर रखें, एरो को फॉलो करें, और लिखिए, क्या लिखा हमन baby an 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 na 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 nip na nest इन पिचर्ज इन पिचर्ज पे हमने color करने है अब आप अपनी मर्जी से कोई से भी color कर सकते है ठीक है students ओके आज का आपका lesson यही तक था कल मुलाखात होगा